दोस्तों, चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए अगर आप किसी ऐसी चीज़ की तलाश कर रहे हैं जिसके पहले बार के इस्तेमाल से ही आपका चेहरा चांद जैसा बिल्कुल चमकने लग जाएगा, आपके चेहरे पर से दाग धब्बे दूर हो जाए, हाथों पर, पैरों पर, चेहरे पर फाइन लाइंस, रिंकल्स नहीं आए समय से पहले और लंबे समय तक आप जो है वो जवां बने रहे। और इस रेमेडी के इस्तेमाल से आपके चेहरे पर फोड़े फुंसी या मुहासों की जो प्रॉब्लम है ना, वो भी हमेशा के लिए सॉल्व हो जाएगी। चलिए तो फटाफट से देख लेते हैं हम कौन सी रेमेडी है, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पर एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। सबसे पहले तो आपको दोस्तों यहाँ पर इस्तेमाल करना है फ्रेश Aloevera जेल की पत्ती का। ध्यान रखिएगा, इस रेमेडी में फ्रेश Aloevera जेल की पत्ती आपको लेनी है, जिससे कि आपको इस रेमेडी का इंस्टेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। जैसे ही आप Aloevera जेल की पत्ती को कट करते हैं ना दोस्तों, आपको यहाँ पर ना उसको खड़ा रखना है कम से कम दो से तीन मिनट के लिए, ताकि जितना भी येलो सब्सटेंस है ना उसका निकल जाए। क्योंकि ये काली थाली है, ब्लैक है, तो येलो सब्सटेंस आपको दिख नहीं रहा होगा, लेकिन ये जितना भी लिक्विड निकल रहा है ना इसमें से, वो सारा का सारा येलो सब्सटेंस है, जो हमारी स्किन के लिए अच्छा नहीं होता। तो ध्यान रखिएगा, दो मिनट खड़ा रखिएगा, उसके बाद अच्छे से इसको वॉश करके फिर इसका यूज़ करेंगे। हमें इतनी बड़ी पत्ती तो नहीं लगने वाली है, तो हम इसको सेंटर से कट कर लेते हैं, हाफ कर लेते हैं। अब आधी जो बची हुई पत्ती है उसको आप अपने बालों के लिए यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप इसको फ्रिज में रख के नेक्स्ट डे भी यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले तो किनार काट लेंगे Aloevera जेल की पत्ती का, उसके बाद पत्ती को आप सेंटर से इस तरीके से कट कर लीजिए। दोस्तों, Aloevera जेल जो है हमारे स्किन से जुड़ी हुई, हमारे बालों से जुड़ी हुई सारी समस्या को दूर करने की ताकत रखता है। एक जो पत्ती है उसको हम यूज़ करेंगे स्क्रब के लिए। तो स्क्रब के लिए मैं यहाँ सबसे पहली चीज़ ले रही हूँ कॉफ़ी पाउडर। करीब एक चम्मच कॉफ़ी पाउडर आप Aloevera जेल की पत्ती के ऊपर डायरेक्ट डाल दीजिए, क्योंकि कई लोगों को क्या होता है ना दोस्तों, उतना समय नहीं होता है ऑफिस वगैरह के चक्कर में या फिर कोई काम के चक्कर में, तो उतना समय नहीं होता है कि हम पैक वगैरह बनाएं। तो फटाफट से आप पत्तियों को काट करके ना इस तरीके से यूज़ कर सकते हैं अपने स्किन के ऊपर डायरेक्ट। कॉफ़ी पाउडर के साथ ही साथ मैं इसमें मिला रही हूँ थोड़ी सी चीनी, आधा चम्मच चीनी ले लिया है, क्योंकि काफ़ी अच्छा स्क्रब का काम करती है हमारे स्किन के ऊपर। अब जो दूसरी पत्ती मैंने साइड में रखी हुई है ना, उसको हम एक पैक की तरह यूज़ करेंगे। तो एक चम्मच यहाँ पर बेसन मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। दो चुटकी हल्दी पाउडर आप इसमें ज़रूर मिलाएं। उसके बाद इसमें मिलाएंगे करीब आधा चम्मच शहद। दोस्तों, इसको लगाने के बाद ना आप देखिएगा इतना गज़ब का निखार आएगा ना आपके चेहरे पर कि किसी पार्लर वाले फेशियल को भी आप भूल जाएंगे, इतना गज़ब का निखार आएगा। क्योंकि जो भी चीज़ें हमने इसमें इस्तेमाल करी है सारी नेचुरल चीज़ें हैं, कोई आर्टिफिशियल चीज़ हमने इसमें नहीं ली है। और इन सभी चीज़ों के बारे में आप जानते हैं कि हमारे स्किन के लिए कितनी ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। सबसे पहले तो हम अपनी स्किन पर स्क्रब करेंगे, तो फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिएगा, कोई धूल मिट्टी, कोई पसीना, कोई मेकअप आपके चेहरे पर नहीं होना चाहिए। अब डायरेक्ट देखिए पत्ती से मैं इस तरीके से अपने चेहरे पर स्क्रब कर रही हूँ, जिससे कि टाइम भी ज़्यादा पैक वगैरह बनाने में नहीं लगा, स्क्रब वगैरह बनाने में नहीं लगा।
आपने देखा ही कितना कम समय में हमें, हमने जो है स्क्रब और पैक यहाँ पर बना दिया। कम से कम तीन से चार मिनट आपको अच्छे से मसाज करनी है, जिससे कि सारी आपकी जो डेड स्किन सेल्स है रिमूव हो जाएगी और आपकी स्किन पर गज़ब का निखार आएगा। थोड़ा सा पत्ते को हाथों की मदद से मैं प्रेस करती जा रही हूँ ताकि जितना भी जेल है वो अच्छे से स्किन पर लग सके। बस स्क्रब करने के बाद ना पाँच मिनट आप इसको ऐसे ही रहने दीजिएगा, उसके बाद आप वॉश कर लीजिए। अब वॉश करने के बाद फेस को पहले ड्राई कर लीजिए, उसके बाद हम इसके ऊपर पैक लगाने वाले हैं। बस सेम उसी तरीके से इस पैक को भी अपने चेहरे पर लगा लेना है आपको और आपको इसको छोड़ना है दस मिनट के लिए अपने चेहरे पर। ऐसा निखार मिलेगा ना, आप खुद बोलेंगे कि आपने ये जो रेमेडी हमें पहले क्यों नहीं बताई। इतना खुश हो जाने वाले हैं आप इस रेमेडी से। दोस्तों ये रेमेडी की खास बात ये है कि इस रेमेडी को कोई भी लगा सकता है, कोई भी उम्र वाले लगा सकते हैं। आप चाहे टीनेज हो, आप चाहे बड़े हो, सिक्सटी प्लस हो, तब भी आप इस रेमेडी को लगा सकते हैं। और चाहे लड़का हो लड़की हो, हर कोई चाहता है कि हमारी स्किन अच्छी दिखे, हमारी स्किन हेल्दी हेल्दी रहे, तो लड़का लड़की हर कोई इस रेमेडी को आसानी से यूज़ कर सकता है। बस दोस्तों इसको भी आपको लगाना है अपने चेहरे पर, अपनी गर्दन पर मसाज करते हुए लगाना है, ऐसे नहीं कि लगाकर छोड़ दिया, मसाज करते हुए लगाइए ताकि जितनी भी गुड क्वालिटीज़ है इसकी वो आपकी स्किन के अंदर तक जाकर काम कर सके। दस मिनट रखिए, इसको वॉश कर दीजिए। तो दोस्तों कैसी लगी आपको मेरी वीडियो? वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।